बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, my name is Abdul Rahman and I am teaching you biology. Students, this session is continuity of the previous one, जिसमें हमने पढ़ने हैं remaining parts of the brain, mid brain and hind brain और फिर इसके बाद spinal cord. चूंकि सेंट्रल नर्वस सिस्टम के कंपोनेंट्स हैं तो up to the spinal cord ये सेशन हमारा कंप्लीट होगा। तो इसमें डिफरेंट पार्ट्स क्या क्या फंक्शंस परफॉर्म कर रहे हैं बोर्ड पे देखते हैं। जी स्टूडेंट्स, फर्स्ट ऑफ ऑल जो प्रीवियस सेशन में हम पढ़ के आ चुके हैं उसमें आपको याद होना चाहिए दिमाग को प्रोटेक्ट किस तरह से किया गया, फिर फोर ब्रेन को हमने कितने डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड किया, ये आप लोगों के जहन में होना चाहिए। और अब हम स्टार्ट कर रहे हैं from the mid brain. Mid brain बुनियादी तौर पे इंसानी दिमाग का छोटा तरीन हिस्सा। ऑलराइट स्टूडेंट्स, वो हिस्सा के जो आपको बहुत सारे रश में आपके क्लासरूम के अंदर बैठे हुए या ग्राउंड के अंदर भी अगर दूर से कोई आपका दोस्त आपको आवाज़ देता है तो फौरी तौर पे आप अपना नाम पहचानने की कोशिश करते हैं, बाकी सारे के सारे शोर को आप फौरी तौर पे फिल्टर करते हैं और अपने मतलब की आवाज़ सुन लेते हैं। तो ये आपका Mid Brain करवा रहा है काम। Alright students, so mid brain is reduced in humans, contains reticular formation. Reticular लफ्जी मतलब इसका है branched network like structure. Alright, relay centre between hind brain and fore brain. इसका मतलब क्या है कि hindbrain से जो लोअर पार्ट्स, अगर हम अपने इस वर्टिकल पोस्टर को देखते हैं तो जो lower parts of the body से जितने भी इंपल्सेस आ रहे हैं या जितना भी इनपुट आ रहा है उसको स्क्रीन कर देना, उसको फिल्टर कर देना, उसमें से गैर ज़रूरी चीज़ों को निकाल देना, ये इस रेटिकुलर फॉर्मेशन का फायदा है। और फिर काम की चीज़ों को फोर ब्रेन के सुपुर्द कर दिया जाएगा। Contains auditory relay centres. Auditory relay centre से भी वही मुराद है जो भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि अपनी काम की चीज़ों को तो फौरन सुन लिया जाए, लेकिन बाकी जो इर्द गिर्द गैर ज़रूरी चीज़ें या गैर ज़रूरी आवाज़ें आपको आ रही हैं हर वक्त एनवायरनमेंट में से, उनको निगलेक्ट कर दिया जाए, हटा दिया जाए या छोड़ दिया जाए। Then control reflex movements of eyes. आंखों की हरकतें जो हैं आपके ऑर्बिट्स के अंदर जो आपके आई बॉल्स मूव करते जा रहे हैं, ये भी आपका Mid Brain ही कंट्रोल कर रहा है। Hind brain is really important क्योंकि hindbrain की एक्सटेंशन से ही आगे spinal cord ओरिजिनेट होता है, लेकिन hindbrain के अपने बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट काम हैं। वो तमाम काम के जो हमारी तवज्जो के बगैर ही होते चले जा रहे हैं, इस लिहाज से इसकी अहमियत में भी इजाफा हो जाता है। इसके तीन कंपोनेंट स्टूडेंट्स यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। Medulla, जिसको हम medulla ऑब्लोंगेटा भी कहते हैं, pons, cerebellum. Alright, the first one is medulla. Medulla controls automatic functions. Automatic functions में कौन कौन सी चीजें हैं जो हमारी तवज्जो के बगैर होते चले जा रहे हैं काम? ब्रीथिंग, सांस लेने का अमल, कि आपका फोकस, आपकी कंसंट्रेशन किसी भी एक्टिविटी पे हो, लेकिन साथ ही साथ आपकी पसलियां कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होती रहती हैं, आपका रिब केज जो है एक्सपैंड और कॉन्ट्रैक्ट होता चला जाता है, आपके डायाफ्राम के मसल्स जो हैं वो भी एक्सपैंड और कॉन्ट्रैक्ट होते रहते हैं, आपका सांस चलता रहता है। तो ये किसकी बदौलत है? Hindbrain के medulla वाले पार्ट की बदौलत। हार्ट रेट, हार्ट रेट से क्या मुराद है कि जो आपके दिल की धड़कन की स्पीड है, बीमारी में बढ़ जाना, नॉर्मल कंडीशन में नॉर्मल हो जाना, या इसके अलावा ब्रेडिकार्डिया या टेकीकार्डिया वाली कंडीशंस को शामिल किया जा सकता है। दिल की धड़कन का बहुत तेज हो जाना या दिल की धड़कन का बहुत ज़्यादा स्लो डाउन हो जाना, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना और स्वेलोइंग एक ऐसी एक्टिविटी अगेन जिसकी तरफ हमारी तवज्जो नहीं होती, लेकिन बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल किस्म का ये काम होता है कि जब खुराक को निगला जा रहा हो तो अगर खुदा न खास्ता कोई ज़र्रात सांस की नाली में चले जाएं तो उसकी वजह से सीवियर किस्म की चोकिंग हो सकती है। इतना ख़ास इफेक्ट इसका, इस ज़बरदस्त किस्म का नेगेटिव इफेक्ट हो सकता है कि सांस बंद होकर इंसान की डेथ भी हो सकती है। इस ऑटोमेटिक फंक्शंस को भी कौन कंट्रोल कर रहा है? आपका medulla. Then is the second part of the hindbrain, that is pons. Alright, pons को बाज़ औक़ात लीफ लाइक स्ट्रक्चर भी कहते हैं, क्योंकि जब भी सेक्शन में इसको देखते हैं तो इसके अंदर हमें रेटिकुलेट ब्रांचिंग पैटर्न बना हुआ नजर आता है। It is located above medulla and influence transitions between sleep and wakefulness. They are regulated by pons. Alright. फिर उसके साथ ही साथ कुछ हद तक जो sleep wake cycles हैं with the help of hypothalamus, pons उनको भी रेगुलेट कर रहा है। Rate and pattern of breathing, again वही चीज कि अगर आप एक्सरसाइज में हैं, इमरजेंसी सिचुएशन में हैं या बहुत ज्यादा थ्रेटन हैं किसी वजह से, तो इन तमाम कंडीशंस में जो दिल की धड़कन में तग़य्युर व तबद्दुल आ रहा है, जो तब्दीलियां आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, बुनियादी तौर पे पॉन्स उसको रेगुलेट कर रहा है। Then is the ultimate part of the brain, of the hindbrain, cerebellum. Alright, ultimate part इसको स्टूडेंट्स मैं क्यों कह रहा हूं? अगेन वही बात कि बाज़ औक़ात हमारी आंखें जो हैं वो अपनी डिफरेंट एक्टिविटीज पे फोकस कर रही होती हैं, लेकिन हमारी बॉडी की जबरदस्त सिंक्रोनाइज्ड मूवमेंट्स चल रही होती हैं कि दाएं टांग उठा के हम आगे रखते हैं तो बाएं तैयार होती है आगे आने के लिए, और फिर इसी तरह अगर हम रनिंग या जॉगिंग वाली कंडीशन में जा रहे हैं तो उस सूरत में भी अगर कहीं ऐसी जगह आ जाए या ऐसी सरफेस आ जाए कि जो लेवल ना हो, जो बिल्कुल हमवार ना हो, तो उस सूरत में भी आपकी बॉडी के बैलेंस को मेंटेन करवाना सेरिबेलम का काम हो रहा होता है। सेरिबेलम ये काम कर रहा है। फिर इसके साथ ही साथ स्टूडेंट्स आपने देखा होगा कि बाज़ औक़ात कुछ ये जो बाजीगर हैं एक रस्सी पे अपने आप को बैलेंस करके चल रहे होते हैं, उस सूरत में भी सेरिबेलम अहम तरीन काम परफॉर्म कर रहा है। अगर क्रिकेट वगैरह के आप शौकीन हैं तो उस सूरत में अगर कोई नाहमवार किस्म के ग्राउंड में आपको कोई बड़ी शॉट का कैच पकड़ने को मिल जाए तो उस सूरत में भी प्लेयर की तवज्जो आसमान की तरफ होती है, लेकिन पाँव बड़े देख देख के रखे जा रहे होते हैं। तो ये भी आपके सेरिबेलम का काम है कि आपकी बॉडी को बैलेंस रखा जाए इस तरह की सूरत हाल में। फिर इसके बाद स्टूडेंट्स जो फंक्शंस आप इसके साथ साथ नोट करेंगे, important in coordinating movements of body, guide smooth and accurate motions, maintain body positions, involved in learning and memory storage for behaviours. Alright, अब ये एक अहम चीज है, इसको हम एनवायरमेंटल या एक्सोजेनस लर्निंग भी कह सकते हैं कि जिस तरह के एनवायरनमेंट में आप रह रहे हैं वहां से बहुत कुछ आप सीखते रहते हैं। पढ़ने में हमारे कुछ बिहेवियर्स शामिल होते हैं, इसी तरह खाने पीने में हमारे मैनर्स शामिल होते हैं, और तो और जो हमारा लाइफस्टाइल है it is also the human behaviour. किसी के साथ अच्छाई से पेश आना, किसी के साथ हुस्न सलूक या खुश अखलाकी से पेश आना, ये सारी की सारी चीज़ें आप मुख्तलिफ जेस्चर्स होते हैं जिसे ये नोट करते हैं, तो ये सारी मेमोरीज जो हैं आपके सेरिबेलम में स्टोर की जा रही हैं। Best developed in birds engaged in complex activity of flight. अब ये चीज स्टूडेंट्स बहुत जबरदस्त है, एमसीक्यूज के हवाले से भी ये स्टेटमेंट याद रखिएगा। और वैसे भी देखें कि अगर आपसे कहा जाए कि आप एक टांग पे अपने आप को ज्यादा देर के लिए बैलेंस रखें और इसी तरह से फॉरवर्ड और बैकवर्ड डायरेक्शन में मूवमेंट्स भी करें तो शायद अपने आप को आप बैलेंस ना रख पाएं। लेकिन परिंदों की अगर हम हरकत पे गौर करते हैं तो वो तो विंग्स की मदद से उड़ते ही चले जा रहे हैं, कोई सपोर्ट नहीं है, हवा की मदद से उन्होंने उड़ना है और अपनी फ्लाइट को एक मखसूस डायरेक्शन में लेके जाना है, अपनी बॉडी को हवा के अंदर जबरदस्त किस्म का बैलेंस बना के बरकरार रखने की कोशिश करनी है। तो ये सब चीजें उनके सेरिबेलम की वजह से हैं, क्योंकि सेरिबेलम हाईली डेवलप्ड है, इस वजह से परिंदे हवा के अंदर जबरदस्त किस्म की बैलेंस्ड परवाज कर सकते हैं। Alright students, then is the spinal cord, जिसके अंदर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन मौजूद है। What is the difference between grey matter and white matter? Ji students, तो पहले हम डिफाइन करते हैं कि spinalcord है क्या चीज। अगर आप इसको थोड़ा एनाटॉमिकली ऑब्जर्व करें तो आपको पता चलता है कि hindbrain का ही एक हिस्सा है जिसे हम कह रहे हैं medulla ऑब्लंगेटा। ऑलराइट, जो medulla ऑब्लंगेटा वाला पार्ट है वो ही इलोंगेट होके डिसेंड हो जाता है इनटू द बैकबोन या वर्टिब्रल कॉलम, और उस ओवल रोप लाइक स्ट्रक्चर का नाम हमने रख दिया है spinalcord. ऑलराइट, आप इसको किस तरह से डिफाइन करेंगे? Medulla oblongata narrows down into the oval shaped hollow cylinder, the spinal cord running through the vertebral column. आपकी जो रीढ़ की हड्डी है, जो बैकबोन है, उसके अंदर भी कैविटीज मौजूद होती हैं, उसके अंदर से ये व्हाइट कलर का बैंड डिसेंड होते हुए नीचे की जानिब मूव करता चला जाता है। फिर इसमें स्टूडेंट्स ब्रेन के लिहाज से अगर हम देखें तो greymatter और whitematter की पोजीशन थोड़ी सी डिफरेंट है। Spinalcord के सेंटर में greymatter मौजूद होता है, जबकि दिमाग की पेरीफ्री में greymatter मौजूद था। दिमाग के कोर में whitematter मौजूद होता है और spinalcord की पेरीफ्री में whitematter मौजूद होता है। ये डिफरेंस याद रखिएगा। लेकिन greymatter या whitematter की कंपोजिशन क्या है ये आपकी फिंगर टिप्स पे अभी आ जाएगी। It consist of cell bodies and non myelinated nerve fibres, यानी इस तरह की नर्व फाइबर्स के जिनके ऊपर माइलिन शीथ मौजूद नहीं है, उसके ना होने की वजह से जब इनकी एग्रीगेशन होती है, किसी जगह पे इकट्ठे होती हैं ये सेल बॉडीज या इस तरह के नर्व ट्रैक्ट्स, तो हमें पता चलता है कि ये greymatter बना रहे हैं। Alright, on the other side white matter क्या चीज है? Made up of myelinated nerve fibres, यानी इस तरह की नर्व फाइबर्स या नर्व ट्रैक्ट्स जिनके ऊपर आपको माइलिन शीथ्स बनी हुई नजर आए, ज्यादातर एक्सोनल बॉडीज पे मुश्तमिल होते हैं ये, और एक्सॉन्स के ऊपर ही माइलिन शीथ बनाने वाले श्वान सेल्स भी मौजूद हैं जिनकी वजह से माइलिन शीथ सिंथेसाइज की जाती है and it brings out the white matter of the spinal cord. Alright students, functions की अगर हम बात करते हैं तो spinal cord is centre for many reflexes. खासतौर पे रिफ्लेक्स एक्शन के हवाले से आपने ये पढ़ा हुआ है कि बाज़ औक़ात हमें अनकॉन्शियस या अनकंट्रोल्ड रिस्पॉन्सेज देने पड़ते हैं, तो उन इनवॉलंटरी एक्शंस के लिए spinalcord खुद ही काफी है। Alright, Moreover, the pathway for conduction of impulses to and from different parts of the body and brain. और उसके साथ ही साथ it is the connecting bridge between the peripheral nervous system, between the nerves coming from different receptors towards the brain, as well as जो orders brain ने pass on करने हैं towards the body, वो भी spinal cord से होते हुए motor neurons के जरिए effectors तक चले जाते हैं। Alright students, तो spinal cord और brain को मिला के आपका central nervous system complete हो जाता है यहाँ पे। फिर इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मुलाकात होगी।